नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का शिक्षा प्रवाह में। दोस्तों मैं करुणा आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ क्लास ट्वेल्थ का PAINTING सब्जेक्ट का वीडियो, जिसके अंदर हम पढ़ेंगे चैप्टर नंबर टेन भारतीय कला में आधुनिक प्रवर्तियाँ चैप्टर पर कुछ इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस, जैसा कि पूछा जा सकता है आपके सेकेंड टर्म बोर्ड एग्जाम में। तो दोस्तों शुरू कर लेते हैं क्वेश्चन नंबर फर्स्ट से। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है दोस्तों यहाँ पर, आधुनिक भारतीय कला में कला की किन विधाओं को शामिल किया गया है? तो दोस्तों इसका आंसर हम कुछ इस तरह से लिख सकते हैं कि आधुनिक भारतीय कला में कई विधाओं को शामिल किया गया है, जैसे कि रेखाचित्र, फोटोग्राफी, आधुनिक शिल्पकला। इसके अंतर्गत पश्चिमी यूरोपीय शैली को भी महत्व दिया गया है। प्राचीन परंपरा पर आधारित भारतीय कला को महत्व नहीं दिया गया। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर टू, कला की आधुनिक प्रवृत्तियों से आप क्या समझते हो? आधुनिक आपको पता ही है, हमने चैप्टर में भी पढ़ा है, हम आधुनिक दौर की यहाँ पे बात कर रहे हैं, लगभग बीसवीं शताब्दी की कला के क्षेत्र में दोस्तों। तो इसका आंसर होगा कि कलाकारों ने नए तरीकों और सामग्रियों को कला के कार्यों में नए विचारों के साथ प्रयोग किया, इसे ही कला की आधुनिक प्रवृत्ति कहा जाता है। किस चीज़ को? नए तरीकों और सामग्रियों के अलग तरीके के प्रयोग को, यानी कि नए विचारों के साथ प्रयोग को आधुनिक प्रवृत्ति कहा गया। इसकी विशेषता क्या है? कल्पनात्मक, कल, कल्पनात्मकता की ओर झुकाव आधुनिक कला की विशेषता है। इसके अतिरिक्त अभिव्यंजनावाद, घनवाद, प्रभाववाद, नवप्रभाववाद, यथार्थवाद, ये सभी कला की आधुनिक प्रवृत्तियां ही कही जाती हैं। क्वेश्चन नंबर थर्ड, वे कौन से मापदंड हैं जिनसे कोई कलाकार अपने आप को आधुनिक सिद्ध कर सकता है? तो इसका आंसर कुछ ऐसे हो सकता है कि अपनी कला में कलात्मकता का अधिक विकास करके अथवा आधुनिक भारतीय कला की विधाओं को अपनी कला में शामिल करके तथा प्राचीन परंपरावादी कला को त्याग कर खुद को आधुनिक सिद्ध किया जा सकता है। जैसे कि अभिव्यंजनावाद का प्रयोग करके रविंद्रनाथ टैगोर ने अथवा क्यूबिज्म यानी कि घनवाद का प्रयोग करके गगनेंद्रनाथ टैगोर ने खुद की कला को आधुनिक कला बनाया। क्वेश्चन नंबर फोर, प्रगतिशील कलाकार समूह के प्रमुख कलाकारों व उनकी उपलब्धियों का वर्णन कीजिए। प्रगतिशील कलाकार समूह को दोस्तों पैग ग्रुप के नाम से भी जाना जाता है।
तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि पैग कलाकार समूह की उपलब्धि बतानी है तो आपको कंफ्यूज नहीं होना है, पैग ग्रुप और प्रगतिशील कलाकार ग्रुप एक ही है। तो इसके प्रमुख कलाकार हैं दोस्तों फ्रांसिस न्यूटन सुजा, मकबूल फिदा हुसैन जिसको कि हम एम एफ हुसैन के नाम से भी जानते हैं, सैयद हैदर रजा, के जी आरा एवं के जी सुब्रमण्यम। इसके अतिरिक्त और भी बहुत से कलाकार हैं जो पैग ग्रुप के सदस्य हुए, लेकिन आरंभिक सदस्यों में हम इन्हीं को जानते हैं। शुरू करते हैं आरा, रजा एवं सुजा। इन्होंने मिलकर उन्नीस सौ सैंतालीस ईस्वी में प्रगतिशील कलाकार समूह, जिसको कि पैग ग्रुप के नाम से भी जाना जाता है, नामक संस्था का गठन किया। इस संगठन के कलाकारों ने बंगाल कला शैली को एक तरह से नकार दिया तथा उसके स्थान पर इंटरनेशनल मॉडर्न आर्ट का स्वागत किया। इस संगठन के एक सदस्य फ्रांसिस न्यूटन सुजा ने अपनी नई कृतियों के माध्यम से विश्व स्तरीय ऊंचाइयों को छुआ। उनकी इन रचनाओं में यूरोपीय शैली के क्यूबिज्म एवं प्रभाववाद को अधिक महत्व दिया था। एम एफ हुसैन ने भी अपनी रचनाओं में विश्व विश्व स्तरीय चित्रकला शैली को स्थान दिया और प्रसिद्धि के सोपान चढ़े। लेकिन उन्होंने क्या किया कि वो भारतीय सिनेमा जगत से जुड़ गए और उसी के लिए चित्र बनाने लगे। इसी संगठन के एक और कलाकार हैं जिनका नाम है के जी सुब्रमण्यम। इन्होंने प्रचलित लोक कलाओं में परंपराओं को तत्कालीन नवीन कला तकनीकों के बेहतरीन संयोजन से विकसित करने की कोशिश की, जो कि कला के क्षेत्र में एक नवीन प्रयोग था। तो दोस्तों लास्ट में क्या हुआ कि 1956 ईस्वी में इस संगठन को समाप्त कर, और समाप्ति का कारण क्या था कि सभी कलाकार अपनी अपनी कला में और नवीन प्रयोग करने लगे थे। अब उनको लगा कि हमें किसी एक ग्रुप की आवश्यकता नहीं है और हमें अपनी कला में प्रयोग करने हैं जिससे कि हम नए कलाकारों के साथ भी तालमेल बैठा सकें। तो दोस्तों ये था आपका चैप्टर नंबर टेन, भारतीय कला में आधुनिक प्रवृत्तियाँ और उस पर कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न। आशा करती हूँ दोस्तों आपको चैप्टर एंड क्वेश्चंस दोनों अच्छे से समझ आए होंगे। तो दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो मेरी वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें जिससे कि इस तरह की और वीडियोस भी आप तक पहुंच जाएं।